हाय, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं प्रीति और स्वागत है आपका मेरे चैनल जज्बा पे। आज मैं बात करूंगी how to attract money. Money को अपनी लाइफ में कैसे अट्रैक्ट करें, पैसों का फ़्लो आपकी तरफ कैसे हमेशा बना रहे, कैसे आपकी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी आए, पैसे आपकी तरफ कैसे अट्रैक्ट हो, इनके बारे में बात करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ में पैसों का फ़्लो हमेशा बना रहे, पैसे हमेशा आपकी तरफ अट्रैक्ट होते रहें, आपको पैसों की कभी कमी ना हो, जितने की आपको ज़रूरत है उससे ज़्यादा पैसे हमेशा आपके पास रहें, तो आपको ये करना है कि आपको पैसों के लिए कभी भी नेगेटिव चीज़ें नहीं बोलनी हैं। जैसे बहुत लोग कहते हैं कि पैसा जो है वो इंसान का दिमाग ख़राब कर देता है, पैसे अगर ज़्यादा आते हैं तो इंसान प्राउडी हो जाता है, या फिर पैसे की वजह से रिश्ते ख़राब हो जाते हैं। इस तरीके की बातें आपको नहीं बोलनी हैं। अगर आप पैसों को लेकर के कोई भी गलत चीज़ बोलते हैं या फिर इस तरीके की थिंकिंग आप रखते हैं तो पैसा जो है वो आपकी तरफ कभी भी अट्रैक्ट नहीं होगा। अगर वो पैसा आएगा भी तो वो किसी ना किसी और तरीके से आपसे दूर हो जाएगा। तो इसलिए आपको पैसे के बारे में ना तो नेगेटिव सोचना है और ना ही नेगेटिव बोलना है। आपको पैसों की कदर करनी है, आपको पैसे को एक्सेप्ट करना है, आपको पैसों के बारे में अच्छी थिंकिंग रखनी है। आपको कहना है कि पैसा मुझे पसंद है, मैं पैसे की रिस्पेक्ट करता हूँ, मैं पैसों को सही तरीके से सही जगह पर इन्वेस्ट करता हूँ और मैं पैसों को सही तरीके से खर्च करता हूँ। इस तरीके की बातों को आपको सोचना है। आपको पैसों को लेकर के कोई भी नेगेटिव चीज़ें ना बोलनी है और ना ही सोचनी है। अगर हम किसी चीज़ की बुराई करते हैं, अगर हम किसी चीज़ के लिए गलत सोचते हैं, तो वो चीज़ हमारी तरफ अट्रैक्ट नहीं होती है, बल्कि वो चीज़ हमसे दूर चली जाती है। इसलिए आपको पैसों की बुराई नहीं करनी है, आपको पैसों के बारे में गलत नहीं सोचना है। आप पैसों के बारे में अच्छा सोचिए, अच्छी थिंकिंग रखिए, पैसे आपकी तरफ ज़रूर अट्रैक्ट होंगे। जैसे बहुत लोग कहते हैं कि पैसे आते हैं तो लड़ाइयाँ भी होती हैं, पैसा अकेले नहीं आता है, पैसों के साथ और भी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो ऐसा नहीं होता है। जो लोग लड़ाइयाँ करते हैं या जो पैसे आने के बाद चेंज हो जाते हैं, तो वो वजह पैसा नहीं होता है, वो वजह वो खुद होते हैं। जिनकी जैसी फितरत होती है वो वैसा काम करते हैं और उसका ब्लेम जो है वो पैसों पे जाता है। पैसा यानी वेल्थ जो है ये हमें पावर देता है, ये हमें कॉन्फिडेंस देता है, ये हमें और आगे बढ़ने का हौसला देता है। तो पैसे को ब्लेम मत कीजिए, जो भी चीज़ें हैं वो उसके ज़िम्मेदार आप खुद हैं। पैसों को लेकर के हमेशा से ही गलत धारणाएं बनी आई हैं, या यूँ कहिए कि अंधविश्वास बना हुआ है कि पैसा जो है वो हाथ का मैल है, पैसा सारी बुराई की जड़ है। तो ऐसा नहीं है, पैसा बुराई की जड़ नहीं है, कोई भी चीज़ अच्छी या बुरी नहीं होती है। अच्छी या बुरी हमारी सोच होती है, हमारा नज़रिया होता है। हम किसी चीज़ को कैसे देखते हैं, हम किसी चीज़ के बारे में कैसे सोचते हैं, हमारे मन में गलत धारणाएं होंगी या गलत तरीके की हमारे मन में थिंकिंग होगी या हम गलत तरीके से उस चीज़ को यूज़ करेंगे, तब उसका रिज़ल्ट जो है वो गलत आता है या फिर हम सही चीज़ को भी हम गलत कर देते हैं। तो इसलिए पैसा जो है वो गलत नहीं है, पैसे के लिए हमारी जो थिंकिंग है वो गलत है। तो पैसे को आप सही तरीके से यूज़ करिए, सही जगह पर आप इन्वेस्ट करिए। अगर हम किसी चीज़ को मन से चाहते हैं, अगर हम किसी चीज़ को रिस्पेक्ट करते हैं, किसी चीज़ को हम दिल से खुशी से एक्सेप्ट करते हैं, उसकी वैल्यू समझते हैं, तो वो चीज़ें हमारे पास और आती हैं। ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन पर वर्क करता है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन यही कहता है कि अगर आप किसी चीज़ की वैल्यू करते हैं, अगर आप किसी चीज़ के लिए अच्छी थिंकिंग रखते हैं, अगर आप किसी चीज़ को दिल से अपनाते हैं, तो वो चीज़ें आपके पास ज़रूर आती हैं और बहुत आती हैं। तो इसलिए आपको पैसों के लिए कोई भी नेगेटिव चीज़ें ना सोचनी है और ना बोलनी है। आपको दिल से उस चीज़ को एक्सेप्ट करना है, आपको उसकी वैल्यू करनी है, आपको उसको सही तरीके से यूज़ करना है। आपको दिन में कई बार अपने मन में इस चीज़ को कहना है कि पैसा अच्छा है, पैसा आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ को और ज़्यादा अच्छा बनाने में कंट्रीब्यूट कर रहा है, पैसा आपकी लाइफ को बेटर बना रहा है, आपकी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी आ रही है, आप आगे बढ़ रहे हैं, आप हैप्पी होकर के पैसे को एक्सेप्ट कर रहे हैं। आप इस चीज़ के लिए आपकी लाइफ में जो कुछ भी आपको मिला है उसके लिए आप thank you कहिए यूनिवर्स को। अगर आप अपनी किस्मत को अच्छा कहते हैं, अगर आप यूनिवर्स को thank you बोलते हैं कि आपकी लाइफ में आपको इतना कुछ मिला या इतना कुछ मिल रहा है, तो पैसा जो है वो और आपकी तरफ अट्रैक्ट होगा। आप और ज़्यादा पैसे को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे। आपको किसी नीडी पर्सन की हेल्प करनी है, जिस तरीके से भी और जितना भी जैसे भी आप कर सकें आप करें। आप किसी एनजीओ में जा कर के कुछ पैसे दे आएँ, आप किसी मंदिर मस्जिद में जा कर के कुछ पैसों को दे आएँ, वहाँ पर आप अपना कुछ कंट्रीब्यूट करें, इससे भी पैसों का फ़्लो आपकी लाइफ में बना रहेगा। हम कुछ अच्छा काम करते हैं तो पैसे हमारी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो आपको अपनी ज़रूरतों के लिए तो पैसे जो खर्च करने हैं वो आप करिए, बट आपको अपनी ज़रूरतों के अलावा आपको सोशली कुछ चीज़ों में आपको अपना कंट्रीब्यूट देना है। अगर सोशली आप कुछ चीज़ों में अपना कंट्रीब्यूट देते हैं, अगर आप अपने अलावा दूसरों के बारे में सोचते हैं, आप जो भी और जितना भी कर सकते हैं अगर आप अपनी तरफ से करते हैं, तो इससे पैसों का फ़्लो आपकी लाइफ में हमेशा बना रहेगा। अगर आप एक ऐसे पर्सन हैं कि आपको पैसे खर्च करने में प्रॉब्लम होती है या आप पैसे खर्च नहीं करना चाहते हैं, जहाँ ज़रूरत है वहाँ भी आपको पैसे खर्च करने में प्रॉब्लम होती है, तो ये भी गलत है, ये भी आपके पैसे को फ़्लो को रोक देगा। तो इसलिए आपको जहाँ पर ज़रूरत है वहाँ पैसे खर्च करने हैं और खुश होकर करने हैं।
आपको यूनिवर्स को या गॉड को thank you बोलना है कि यूनिवर्स ने या गॉड ने आपको इस लायक बनाया है कि आप पे कर सकते हैं, आप ज़रूरत की जगह पर पैसे दे सकते हैं। मिलती हूँ अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब कीजिए।